आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स देने वाले हूं कि जिससे आपकी बच्चे का पढ़ाई में मन लगेगा घर का माहौल खुष्णुमा वर्शान्त बनाई रखने की कोशिश करें जिससे आपका बच्चा इसली कंसेंट्रेट कर पाएगा बच्चे को हमेशा सही टाइम पर पढ़ने पढ़ाई से ब्रेक लेने और सोने के लिए प्रतसाहित करें बिना ब्रेक के लगातार पढ़ते रहने से वो तनावगरस्त हो सकते हैं बच्चे की मदद के लिए हमेशा रेडी रहें उन से पूछते रहें उन्हें किसी प्रकार की मदद तो नहीं चाहिए बच्चे पर किसी भी तरीके का प्रेशन ना डाले बेटा तुम्हें 90% लाने ही होंगे जैसे वाकिए गलती से भी बच्चों के आगे ना बोले अगर परिक्षा के दौरान बच्चे का व्यभार सही नहीं है तो गुस्सा होने की बजाए खुद पर काबू रखे और प्यार से उन्हें समझाने की कोशिश करें एक्जाम पीरिड में उन्हें किसी भी तरीके का घर का काम ना दे और ना ही कोई ऐसी बात कहें जिससे उनका पढ़ाई से ध्यान हटे नेक्स्ट पढ़ाई को लेकर बच्चे के पीछे ना पढ़े रहें रिलाक्स वो फ्रिश होने के लिए उन्हें थोड़ी देर खेलने और टीवी देखने की भी छूट दे बच्चे के सामने ये कभी न जाहिर करें कि आप उनकी परिक्षा को लेकर चिंतित हैं अपने बच्चे को पढ़ाई के लिए प्रुच्साहित करें उनके साथ हमेशा प्यार से पेश आएं आई होब ये इन्फरमेशन आपके लिए बहुत हेल्पुल रही होगी so guys please like share and subscribe and have a happy parenting